ग्रंथ हैं नफरत को बोने वाले। एक एक युग में मनुस्मृति, दूसरे युग में रामचरितमानस और तीसरे युग में गुरु गोवलकर का बंच ऑफ थॉट। ये दुनिया
नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। 2024 का आम चुनाव अभी दूर है, लेकिन राजनीतिक दल व राजनेता अभी से ही दांव पे चलने लगा है। बेशक उनके जहरीले बयानों से समाज में जहर फैले, लेकिन इससे उन्हें क्या, उन्हें तो वोट की फसल काटनी है। इसी क्रम में बिहार के शिक्षा मंत्री है चंद्रशेखर, उन्होंने एक ऐसा बयान दे डाला है लेकर हो रहा है हंगामा। उन्होंने रामचरितमानस को नफरत फैलाने वाला ग्रंथ बता दिया है। शिक्षा मंत्री जी के ज्ञान को जरा सुनिए।
मनुस्मृति को जलाने का क्यों का, काम किए? इसलिए कि न मनुस्मृति में एक बड़े तबका के खिलाफ, पचासी प्रतिशत लोगों के खिलाफ अनेकों गालियां दी गई है। रामचरितमानस का क्यों प्रतिरोध हुआ? किस अंश का प्रतिरोध हुआ? अधम जात में विद्या पाए, भयहु जथा ही दूध पिलाए। यानी अधम मतलब होता है नीच। दुनिया के लोगों सुनो, आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ, नीच जाति के लोगों को शिक्षा ग्रहण करने का अधिकार नहीं था और उसमें कहा गया है कि नीच जाति के लोग शिक्षा ग्रहण करके जहरीला हो जाते हैं, जैसा कि सांप दूध पीने के बाद होता है।
हम इस सवाल पर बात करेंगे सर।
मैं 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 इसलिए ये बात कहता हूँ कि इसी चीज़ को कोट करके बाबा साहब अम्बेडकर ने दुनिया के लोगों को बताया, ये जो ग्रंथ हैं नफरत को बोने वाले, एक एक युग में मनुस्मृति, दूसरे युग में रामचरितमानस और तीसरे युग में गुरु गोवलकर का बंच ऑफ थॉट। ये दुनिया को नफरत, हमारे देश को, समाज को नफरत में बांटती है। नफरत देश को महान नहीं बनाएगा, जब भी कभी महान बनाएगा तो मोहब्बत ही बनाएगा।
सुना आपने, वो कह रहे हैं कि एक युग में मनुस्मृति, दूसरे में रामचरितमानस और तीसरे में गुरु गोलवलकर का बंच ऑफ थॉट ने समाज में नफरत फैलाई। इसको लेकर के अब हंगामा हो गया है, विवाद बढ़ चला है। बिहार गठबंधन सरकार में शामिल कांग्रेस ने इसको लेकर के कड़ा ऐतराज जताया है। असित नाथ तिवारी कांग्रेस के प्रवक्ता है, उन्होंने कहा है कि जरा सोच समझ करके बोले। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
देखिए, महत्वपूर्ण पदों पर बैठे लोगों को बहुत सोच समझकर संयमित तरीके से कोई भी बयान जारी करना चाहिए। करोड़ों अरबों लोगों की आस्था जिन ग्रंथों, जिन किताबों के प्रति हो, उनका सम्मान करना चाहिए। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप चार्वाक को मत मानिए, नास्तिकतावाद के जनक चार्वाक भी हमारी परंपरा में ऋषि और संत कहे गए हैं। हम कबीरदास को भी पूछते हैं, लेकिन आप दोनों के तर्क देखिए, ये कैसे तार्किक तरीके से चीजों को रखते थे। ऐसा नहीं कि ये बैठ के लगे धार्मिक ग्रंथों की आलोचना करने, नहीं, ये तार्किक तरीके से। तो अगर आप चार्वाक बनना चाहते हैं तो आइए उन तर्कों के साथ, अन्यथा ऐसे किसी धार्मिक ग्रंथ की आलोचना मत कीजिए।
अब बात करते हैं बीजेपी की। बीजेपी के प्रवक्ता हैं अरविंद, सुनिए वो क्या कह रहे हैं।
शिक्षा मंत्री श्री चंद्रशेखर जी, शिक्षा मंत्री होने से ज्ञानी नहीं होता है लोग, अधकचरा ज्ञान वाले लोग भी शिक्षा मंत्री बनते हैं। रामचरितमानस पर उंगली उठाने के पहले उसको पढ़िए और समझिए। अगर नहीं समझते हैं तो कोई अच्छा गुरु रख करके उसका ज्ञान लीजिए। आठवीं वर्ग के क्लास में जो बाबा साहब पर जो जीवनी लिखे हैं वो जीवनी ही गलत लिखे हैं। उन्होंने जो आंदोलन किया था उस आंदोलन के बारे में ही आपने गलत उसमें पढ़ा रहे हैं लोगों को। उसको एक बार पुनः पढ़िए और कहां पर किए थे, उस आंदोलन का क्या नाम था, उसको भी आप समझिए। और जहां तक बात है लोगों को भ्रमित करना, समाज में तोड़ना फोड़ना और आपस में कलेश करा करके राजनीति करना, इस आदत को छोड़िए और विकास में काम करिए, विकास की योजनाओं में काम करिए। और रामचरितमानस इस देश के सारे हिंदुओं के आराध्य है, चाहे वो दलित समुदाय के व्यक्ति हों, चाहे वो पिछड़ा समुदाय के व्यक्ति हों, चाहे वो अगला समुदाय के व्यक्ति हों। ये सारा शिक्षा पर सभी का अधिकार है, समाज के धार्मिक पहलुओं पर सभी का अधिकार है। ये समाज धर्म से और गरीबी से अमीरी से नहीं चलती है, ये समाज एक सिस्टम से चलती है, विकास से चलती है। और रामायण में माता सबरी तक का भी आप पढ़े हैं और संत रविदास तक का भी पढ़े हैं। यह ये रामायण सभी के लिए है। आप जो है बांट करके, समाज को बांट करके पिछड़ा को अति पिछड़ा बनाए, दलित को महादलित बनाए, जो विद्वेष फैला करके वोट की राजनीति करना चाहते हैं, वो इस समाज में अब नहीं चलेगा। समाज जाग चुकी है।
और भी दलों ने कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। सवाल ये है कि आप अपने वोट बैंक के लिए और किस किस तरह के बयान देंगे, समाज को कैसे बांटेंगे। एक तरफ जाति जनगणना को लेकर के बवाल हो रहा है, मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा है और इसकी जड़ बिहार ही है, जहां पे nitish kumar ने और कोई रास्ता नहीं सूझा तो जाति जनगणना की का दांव चल दिया। और दूसरी तरफ अब रामचरितमानस को, जिसमें कि राम के चरित्र का वर्णन है, गोस्वामी तुलसीदास जी ने इसे रचा है, उसको लेकर के विवाद बयान दिया जा रहा है। अभी आप देखते रहिए कि किस किस तरह के बयान आते हैं। इसी क्रम में RSS chief mohan bhagwat ने पांच जन्य वो ऑर्गेनाइजर को एक इंटरव्यू दिया और ये कहा कि हिंदुस्तान तो हिंदुस्तान ही रहेगा, मुस्लिम बेखौफ यहाँ रह सकते हैं, लेकिन अप, अपनी सुपरमेसी साबित करने की कोशिश न करें और मिलजुल करके रहना सीखें। इस बयान पे A I M I M chief Asaduddin Owaisi भड़क गए। भागवत जी, हमें ज्ञान मत सिखाओ, होते कौन हो डिक्टेट करने वाले। यानी कि सही बात भी बोलिए तो उस पर बदजुबानी करने के लिए राजनेता तैयार हैं, अपने कौम को भड़काने के लिए तैयार हैं, क्योंकि उन्हें भी तो वोट की फसल काटनी है, वोट बैंक बनाना है।
भाई को, आप सुप्रीमेसी आप दिखा रहे हैं, आप डर रहे हैं, उल्टा मैं बोल रहा हूं, आप मुसलमानों से क्यों डर रहे हैं? अच्छा आप, आप एक, अच्छा और हाँ, और एक बात, और आप ये भी, आप ये भी समझ रहे हैं, नहीं, आप ये भी समझ रहे हैं कि मुसलमान जो है अपने अगर पुराने धर्म को वापस आना था तो आ जाइए। अरे भाई कितन, क्यों सेल्फ कॉन्ट्रडिक्टरी कर रहे हैं आप?
तो रिवर्स में आप भी बोल रहे हैं कि मुसलमान डरा रहा है हिंदू को।
नहीं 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 नहीं, मैं नहीं कह रहा हूं, वो डर रहे हैं, वो गैर जरूरी डर रहे हैं।
हाँ, एक ही बात है, वो डर रहे हैं, डरा रहा है।
नहीं नहीं कोई नहीं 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 नहीं, आप, आपको ये समझना चाहिए कि वो डर रहे हैं। मुसलमान सुप्रीमेसी की बात ना कभी किया है ना कभी करेगा। आजाद हिंदुस्तान में हम कॉन्स्टिट्यूशन की सुप्रीमेसी को मानते हैं, रूल ऑफ लॉ की सुप्रीमेसी को मानते हैं। हमारी लड़ाई इक्वल राइट्स की है, इसको आप सुप्रीमेसी समझ रहे हैं।
अभी देखते रहिए किस किस तरह के बयान आते हैं। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।